आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से एसबीआई बैंक के RuPay credit card को हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर गाइस हमारे पास पहले से ही एसबीआई बैंक का अगर वीज़ा credit card है तो उसकी लिमिट को हम RuPay credit card में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी एक्स्ट्रा चार्ज के। यही सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन, बिना किसी पेपर वर्क और बिना किसी केवाईसी के हम ये RuPay credit card अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। यहाँ पर गाइस हमने अपने एसबीआई कार्ड की एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और कुछ इस तरीके का इंटरफेस इस एप्लीकेशन में हमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हो मेरे पास ये ऑलरेडी एसबीआई बैंक का ये पल्स वीजा credit card है, आप यहाँ पर देख सकते हो। और इस credit card में मुझे एक लाख पंद्रह हजार रुपए की लिमिट भी मिली हुई है, जिसमें से मैंने सात हजार दो सौ सोलह रुपए लगभग यूज कर लिए हैं और यहाँ पर एक लाख सात हजार सात सौ तिरासी लिमिट अवेलेबल बची है इस credit card में। तो गाइस चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि हम अपने एसबीआई बैंक के वीजा credit card की लिमिट को हम RuPay credit card में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे की साइड हमें एक ऑफर देखने को मिल जाएगा जिसमें लिखा हुआ make UPI payments with RuPay SBI credit card. यहाँ पर हम अपने वीजा credit card की लिमिट को RuPay credit card में कन्वर्ट करके हम अपने RuPay credit card को किसी भी ऐप से लिंक कर सकते हैं, जैसे पेटीएम, फोन पे, गूगल पे। उसके बाद गाइस हम अपने RuPay credit card से किसी भी क्यूआर कोड पर या फिर किसी भी बैंक अकाउंट में हम एज अ यूपीआई पेमेंट करके हम बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर किसी भी क्यूआर कोड पर हम पैसे सेंड कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है अप्लाई now का, यहाँ पर हम क्लिक कर लेंगे। अभी गाइस यहाँ पर आप देखेंगे एसबीआई बैंक हमें यहाँ पर दो credit card ऑफर कर रही है। पहला जो कार्ड है वो है एसबीआई बैंक का simply save UPI RuPay credit card, दूसरा है यहाँ पर बीपीसीएल का एसबीआई बैंक का RuPay credit card. इन दोनों credit card में से किसी भी एक credit card को हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अपनी मर्जी से, जो भी credit card हमें ठीक लगे। इन दोनों credit card के बेनिफिट्स के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। सिंपली सेव credit card के पहले साल की जो एनुअल फीस है वो बिल्कुल जीरो रुपीज है, कोई भी किसी तरीके की फीस नहीं लगेगी पहले साल पर। लेकिन guys next year annual fees चार सौ निन्यानवे रुपए की लगती है। और बीपीसीएल के credit card में चार सौ निन्यानवे रुपए की फीस है पहले साल में, प्लस टैक्सेस इसकी ये एनुअल फीस है चार सौ निन्यानवे रुपए, जो कि मैं आपको बता रहा हूं। और इस credit card में रिवॉर्ड पॉइंट भी हमें ज्यादा मिलते हैं bpcl Rupay credit card में। लेकिन गाइस देखिए ये दोनों RuPay credit cards ही हैं, किसी भी credit card को हम किसी भी ऐप से लिंक करके यूपीआई पेमेंट हम कर सकते हैं। तो गाइस चलिए बीपीसीएल के RuPay credit card को मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूं। नीचे की साइड हमें अप्लाई now option पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद ये मेरा जो एसबीआई बैंक का पल्स credit card है, मैंने आपको बताया था एक लाख पंद्रह हजार रुपए की लिमिट मुझे मिली हुई है और यहाँ पर एक लाख पंद्रह हजार रुपए में से कितना भी बैलेंस मैं अपने RuPay credit card में ट्रांसफर कर सकता हूँ जो बीपीसीएल का मुझे कार्ड मिलेगा। अगर मैं पंद्रह हजार रुपए की लिमिट लेता हूँ अपने BPCL RuPay SBI credit card में तो एक लाख रुपए की लिमिट रह जाएगी हमारे इस पल्स credit card में। अगर हम इसको ज्यादा इंक्रीज करते हैं, पंद्रह हजार रुपए के अमाउंट को अगर हम इंक्रीज करना चाहें तो इंक्रीज भी कर सकते हैं। नीचे की साइड हमें एक स्लाइडर भी देखने को मिल जाता है, तो हम यहाँ से लिमिट को कम या फिर ज्यादा कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैं इस तरीके से आपको करके दिखा रहा हूँ। हम यहाँ पर मिनिमम पंद्रह हजार रुपए से लेकर मैक्सिमम पिछहत्तर हजार रुपए तक की लिमिट हम पा सकते हैं। मैंने यहाँ पर फुल लिमिट सेट कर दी है, पिछहत्तर हजार रुपए की लिमिट मुझे बीपीसीएल के RuPay credit card में मिल जाएगी।
और चालीस हजार रुपए की जो लिमिट है वो पल्स credit card में मेरी रह जाएगी। मतलब कि जितनी लिमिट हम बीपीसीएल के कार्ड में बढ़ाएंगे उतनी कम लिमिट रह जाएगी यहाँ पर पल्स credit card में। तो गाइस देखिए मैंने लिमिट सेट कर दी है पिछहत्तर हजार रुपए की। अब यहाँ पर नीचे की साइड लिखा हुआ कंफर्म क्रेडिट लिमिट, यहाँ पर हमें कंफर्म क्रेडिट लिमिट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। एक बार ये कंफर्मेशन आ चुकी है, चालीस हजार रुपए की लिमिट पल्स credit card में रह जाएगी, पिछहत्तर हजार रुपए की लिमिट बीपीसीएल में मिल जाएगी। यहाँ पर अगर हम लिमिट को कंफर्म करना चाहें या चेंज करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। तो गाइस चलिए कंफर्म क्रेडिट लिमिट ऑप्शन पर मैंने क्लिक कर लिया है। अब यहाँ पर ये पूछ रहे हैं जो आपको बीपीसीएल का rupay credit card जो मिलेगा उस पर आप कौन कौन सी ट्रांजैक्शन को इनेबल करना चाहते हैं, चालू रखना चाहते हैं या फिर बंद करना चाहते हैं। यहाँ पर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में इंटरनेशनल को मैं बंद कर लेता हूँ। कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन में भी यहाँ पर मैं डोमेस्टिक इंटरनेशनल को बंद कर लेता हूँ। जो कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन होती है बिना पिन के, बिना सीवीवी और बिना कोड के हम यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी रिस्की होता है। मैंने सबको बंद कर लिया है और बस ऑनलाइन ट्रांजैक्शन डोमेस्टिक को मैंने इनेबल कर दिया है। उसके बाद नीचे की साइड लिखा हुआ कंटिन्यू, हमें सिंपल से कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारा डिलीवरी का एड्रेस आ चुका है, इसको भी हमने कंफर्म कर लिया है। अब ये पिछहत्तर हजार रुपए की लिमिट मुझे मिल रही है bpcl Rupay Credit Card में, चार सौ निन्यानवे रुपए की इसकी एनुअल फीस है। सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। एक बार हमें इसको कंफर्म कर लेना है सभी डिटेल को। उसके बाद नीचे की साइड लिखा हुआ है टर्म एंड कंडीशन में I agree, I agree check box को अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कार्ड प्रोटेक्शन प्लान को अगर आप रखना चाहते हैं तो आप येस करके ऑन कर सकते हैं, नहीं तो नो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर नो कर लिया। उसके बाद जनरेट ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब हमारे credit card के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड आएगा, तो ओटीपी को हम फिल कर लेंगे। ओटीपी को हमने फिल कर दिया, देन हमें यहाँ पर कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है कॉन्ग्रेचुलेशंस, हमारा जो बीपीसीएल का रुपए SBI credit card है वो यहाँ पर हमने अप्लाई कर लिया है सक्सेसफुली, और ये कॉन्ग्रेचुलेशंस बता रहा है you have successfully applied for BPCL RuPay SBI credit card. हमारा credit card घर बैठे बैठे इंस्टेंटली अप्लाई हो चुका है। और गाइस देखिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा बिना किसी डॉक्यूमेंट, बिना किसी पेपर वर्क और बिना किसी केवाईसी की ये जो हमारा बीपीसीएल का rupay credit card है ये अप्लाई हो चुका है और पांच से लेकर सात दिन के अंदर हमारा जो कार्ड है वो हमारे घर पर डिलीवर कर दिया जाएगा। जिस तरीके से आप ये मेरा पल्स credit card देख रहे हो प्लास्टिक में, इसी तरीके से हमारा rupay credit card हमारे घर पर डिलीवर हो जाएगा। लेकिन गाइस देखिए जब इस कार्ड को हम अप्लाई कर लेते हैं तो हम एक वर्चुअल कार्ड इसमें से निकाल सकते हैं, सब कार्ड डिटेल को हमें देखने को मिल जाएगा। वो हम कैसे कर सकते हैं वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। अभी गाइस यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो चालीस हजार रुपए की लिमिट हमारे इस एसबीआई बैंक के पल्स credit card में रह गई है। और अगर हम इस तरीके से स्लाइड करते हैं तो हमारा जो न्यू credit card है बीपीसीएल का यूपीआई rupay Credit Card, उसमें हमें पिचहत्तर हजार रुपए की ये लिमिट मिल चुकी है, जिसमें से दो हजार रुपए मैंने यूज भी कर ली है, तो हमारे यूज्ड लिमिट में दो हजार रुपए का बैलेंस दिखा रहा है और अवेलेबल लिमिट बची है हमारी तिहत्तर हजार रुपए की। ये जो credit card है ये हमारा तुरंत एक्टिवेट हो जाता है और हमारे घर पर पाँच से सात दिन के अंदर हमारे एड्रेस पर डिलीवर भी कर दिया जाता है। लेकिन गाइस देखिए, अगर हम मोबाइल के अंदर ही इस credit card की डिटेल को देखना चाहें तो हम देख सकते हैं वर्चुअल credit card हम निकाल सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर हमें नीचे की साइड एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है मोर का। उसके बाद हमें यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अवेल न्यू कार्ड का, यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अब आप यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो हमारा जो बीपीसीएल का रुपए SBI UPI credit card है उसकी डिटेल यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। कॉन्ग्रेचुलेशन ऊपर की साइड लिखा हुआ और फिजिकल कार्ड पांच से सात दिन के अंदर हमारे एड्रेस पर डिलीवर कर दिया जाएगा। credit card की ऑल डिटेल हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि हमारे credit card का number, expiry month year, credit card holder का नाम, सीवीवी कोड, सब कुछ यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। तो इस credit card के थ्रू अगर हम कोई भी ट्रांजैक्शन करना चाहें तो डिटेल को फिल करके हम कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, या फिर पेटीएम, फोन पे, गूगल पे जैसी एप्लीकेशंस में अगर हम लिंक करना चाहें इस credit card को और यूपीआई पेमेंट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताए हुए इस तरीके से आप अपने एसबीआई बैंक के वीजा credit card के लिमिट को आप rupay credit card में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर rupay credit card को आप अप्लाई कर सकते हैं घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फोन से, और उसकी डिटेल को भी आप निकाल सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.